विस्तार का कभी अहंकार न करना, हार कभी स्वीकार न करना, कोशिश ही कामयाबी है, जीत पे आंखें चार न करना। अपनी लिखी इन्हीं पंक्तियों से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ कहीं भी होंगे स्वस्थ और खुशहाल होंगे और अपने बच्चों का भी बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। हर एक माता-पिता यही चाहते हैं कि उनके बच्चे बेहतर बने, उनमें एक भी बुरी आदत ना हो। पर चाहे अनचाहे बच्चों में बहुत सी ऐसी आदतें होती हैं जिन्हें माता-पिता बदलना ही चाहते हैं। अगर आप भी अपने बच्चों में बदलाव चाहते हैं तो आज के वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो फर्स्ट पॉइंट है मेंटल प्रिपरेशन। देखिए, ज़्यादातर पेरेंट्स अपने आप को फिजिकली तो प्रिपेयर कर लेते हैं, लेकिन मेंटल प्रिपरेशन करना बिल्कुल भूल जाते हैं। अब फिजिकल प्रिपरेशन से क्या मतलब है उस पर ध्यान दीजिएगा। जैसे आप बच्चों के रूम डेकोरेट करेंगे, बच्चों के अच्छे स्कूल्स में बच्चों का एडमिशन कराएंगे, उनको अच्छी डाइट देंगे, मतलब सौ तरह के आप चीज़ें बच्चों के लिए करते ही करते हैं, लेकिन खुद को मेंटली प्रिपेयर करना बिल्कुल भूल जाते हैं। मेंटल प्रिपरेशन का मतलब है कि आपने बच्चों के साथ इंटरेक्ट करने के लिए अपने आप को कितना तैयार किया है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका बच्चा गुस्सा करता है, चीज़ों को फेंकता है, आपका कहना नहीं मानता और आप बच्चे की इन आदतों को बदलना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि आखिर बच्चा ये सारी बातें सीख कहाँ से रहा है। देखिए, बच्चा जो भी कुछ सीखता है वो अपने पेरेंट्स को देखकर ही सीखता है। इसलिए आपको सबसे पहले खुद को चेक करना होगा कि कहीं आपके अंदर तो ये सारी बुरी आदतें नहीं हैं। अगर हैं तो आपको इन आदतों को तुरंत ही बदल लेना चाहिए। देखिए, यहाँ पर एक बात समझने वाली है कि अगर आपकी आदत चीखने चिल्लाने की है तो आपका बच्चा कभी भी सॉफ्ट स्पोकन हो ही नहीं सकता। अगर आपकी आदत घर को फैलाकर रखने की है तो आपका बच्चा ऑर्गेनाइज्ड हो ही नहीं सकता। तो इस बात से यही पता चलता है कि बच्चा जो भी कुछ देखता है उसी से वो सीखता है। तो इसीलिए आपको हमेशा अपने आप को स्टेबल रखना है ताकि आपका बच्चा हमेशा आपसे अच्छी ही बात सीखे।
और इसे ही कहते हैं मेंटल प्रिपरेशन, जहाँ पर हर एक माता-पिता को ये बात हमेशा याद रहती है कि हमारा बच्चा हमें ही देखकर सीखेगा, तो अपना आचार विचार और व्यवहार हमेशा ही बैलेंस रखना चाहिए। और अगर आपका बच्चा बाहर से कोई बुराई सीख कर आता है तो भी आपको अपना आचार विचार और व्यवहार इतना बैलेंस रखना होगा कि आपके बच्चे के ऊपर बाहर की बुराई का कोई भी असर ना पड़े। तो इन शॉर्ट, अगर आप बच्चों में बदलाव चाहते हैं तो आपको मेंटली प्रिपेयर होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों को बच्चा बनकर पालना। देखिए, पेरेंट्स की अक्सर आदत होती है या तो वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं या बहुत ज़्यादा लीनियंट, तो दोनों ही केस में पेरेंटिंग अच्छी नहीं मानी जाती है। बच्चों को बच्चों के लेवल पर आकर उनकी परवरिश करना सबसे अच्छा है। जिस तरह से बच्चे अपने फ्रेंड्स के साथ में हंसते खेलते बहुत कुछ बातें सीख लेते हैं, बिल्कुल आपको भी बच्चों के साथ में बच्चा बनकर हंसते खेलते बच्चों को सिखाना है। आपकी पेरेंटिंग ऐसी होनी चाहिए कि जब भी आप बच्चे को कुछ सिखाएं तो आपको डांटना ना पड़े और बच्चों को सीखते समय रोना ना पड़े। इन शॉर्ट, मैं आपसे यही कहूँगी कि जब आप मेंटली प्रिपेयर होते हैं तो ये काम ऑटोमेटिकली हो जाता है। पॉइंट नंबर थ्री है पेशेंस। अक्सर पेरेंट्स बच्चों को जब कुछ भी सिखाते हैं तो बड़ी जल्दी इम्पेशेंट हो जाते हैं, चीखना, चिल्लाना, मारना, पीटना वगैरह वगैरह। तो इससे नुकसान ये होता है कि एक तो जब आप बच्चों को मारते पीटते हैं तो आपका मन भी दुखी होता है, और जब बच्चे पिटते हैं तो उनका भी मन खराब हो जाता है। यानी कि ऐसी स्थिति में बच्चे ना तो आपसे कुछ सीख पाते हैं और ना ही आप सिखा पाते हैं। इसलिए बच्चों को सिखाते समय आपका पेशेंट होना बहुत ज़रूरी है। अब आप में से बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि आखिर पेशेंस कैसे रखें। देखिए, पेशेंस रखने के लिए आपको दो बातों को तो अपने दिमाग में बिठा ही लेना चाहिए। पहली चीज़ कि आपके बच्चे हैं, आप इन्हें अगर नहीं कुछ सिखाएंगे तो इन्हें कौन सिखाएगा। इन्हें सिखाने की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ आपकी है, इसलिए भी आपका पेशेंट होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़, अगर आप इन्हें कुछ अच्छा नहीं सिखा पाए तो कोई दूसरा आकर इन्हें कुछ ना कुछ गलत ज़रूर सिखा जाएगा, इसलिए भी आपका पेशेंट होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने ये दोनों बातें अपने दिमाग में बिठा ली तो आपको कभी भी अपने बच्चों के ऊपर गुस्सा नहीं आएगा। वैसे इस पर एक डिटेल वीडियो बना चुकी हूँ, अगर आप चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक ज़रूर कर लीजिएगा। फिलहाल बढ़ते हैं आगे। लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि बच्चों को अपनी कंपनी में रखें। अब आप में से बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि अपनी कंपनी में रखने का क्या मतलब है। देखिए, अक्सर होता क्या है कि बच्चा जिसके साथ भी रहता है उसी का असर बच्चे के ऊपर आता है। आप बेशक कितने भी well educated, well disciplined and well mannered हैं, लेकिन आपका बच्चा या तो नौकरों पर पल रहा है या इधर उधर रिश्तेदारों पर पल रहा है, तो आपके बच्चे पर आपका बिल्कुल भी असर नहीं आएगा, क्योंकि आपका बच्चा जिन लोगों के साथ में रहकर बड़ा हो रहा है, आपके बच्चे पर उन्हीं लोगों का असर आएगा। तो मैं सभी पेरेंट्स से यही कहूँगी कि आप इतने पढ़ने लिखने के बाद अपने बच्चों के साथ इतना बड़ा रिस्क कभी मत लीजिएगा, क्योंकि अक्सर मैंने यही देखा है कि पेरेंट्स बहुत ज़्यादा पढ़ लिख कर अपने करियर में इतने ज़्यादा बिजी हो जाते हैं कि वो बच्चों की सही परवरिश करना बिल्कुल भूल जाते हैं। तो मैं आपसे यही कहूँगी कि भाई अपने बच्चों को जहाँ तक हो सके अपनी कंपनी ज़रूर दीजिए, ताकि आपके अंदर जितनी भी अच्छी क्वालिटीज़ हैं वो आपके बच्चों में आ सकें। इसके अलावा आप अपने बच्चों में वो सारी क्वालिटीज़ भी ला सकते हैं जो आप में नहीं है, बशर्ते कि आप अपने बच्चों का साथ पकड़े रहें। इसलिए मैं सभी पेरेंट्स से यही कहूँगी कि बच्चों को अच्छे स्कूल, खाना पीना, बहुत सारी चीज़ें देने के बाद भी अगर आपका साथ नहीं मिला तो ये सारी चीज़ें बेईमानी होंगी। इसलिए जितना हो सके बच्चों को अपनी कंपनी में रखिएगा ताकि उनका सही गाइडेंस हो सके। तो ये थी वो कुछ बातें जिनका हर एक पेरेंट्स को ध्यान रखना ही चाहिए। चलते चलते आपसे बस इतना ही कहूँगी कि अपने बच्चों को जन्म देने के बाद आप सिर्फ माता-पिता कहलाते हैं, लेकिन सच्चे अर्थों में आप माता-पिता तभी बनते हैं जब आप उन्हें एक अच्छा इंसान बना देते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो देखने के बाद आप एक माता-पिता ही नहीं कहलाएंगे, बल्कि सच्चे अर्थों में एक अच्छे माता-पिता बनकर दिखाएंगे। सो ऑल द बेस्ट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।